नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है सार्थक बाजार।
कि वो चार से।
400 से 500 आएगी, वो 400 से फिर 300 आ सकती है। मैंने विजय केडिया साहब का एक इंटरव्यू देखा था, वो कह रहे थे यार मेरा शेयर बढ़ नहीं रहा था। मैंने उनका इंटरव्यू देखा और जब यहाँ दूर तक के लिए, और हमारी जर्नी कोई बड़ी नहीं है, पिछले 2-3 साल की हमारी जर्नी है जिसके अंदर हमने वो चीज़ नहीं की जिस चीज़ से लोग बहुत जल्दी अमीर बनने के सपने देखते हैं। तीसरा जो आ रहा है 25 अक्टूबर को आ रहा है, सबसे चहेता शेयर जो है मिष्टान फूड। आपको पता है ना मिष्टान फूड के ऊपर अधिकतर देश जो है उसे बंद करने की स्थितियों के साथ है, थर्मल पावर से जैसी चीज़ें बनती हैं और एक स्वच्छ ऊर्जा की तरफ देश बढ़ने की सोच रहा है। फिर भी कुछ चीज़ मैं आपको बता दूं, ये सच्चाई के ऊपर चलने के बावजूद भी पिछले हफ्ते से मुझे काफ़ी कठिनाइयों से भी गुजरना पड़ रहा है। जैसे आपने देखा होगा पहले शहरों में भी जागरूक अभियान चलाए जाते थे, चाहे वो बीमारी के लिए हो या फिर किसी फ्रॉड से बचने के लिए हो। टेक्नोलॉजी की, क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी दिनों से मेरे ज्वाइन मेंबर हैं जो जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया हुआ है। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है सार्थक बाजार से। आज बात करेंगे सर MTAR technology की, क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी दिनों से मेरे ज्वाइन मेंबर हैं जो जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया हुआ है। उन्होंने रिक्वेस्ट की थी सर इसके ऊपर वीडियो बनाइए, है ना, तो इसके ऊपर आज एक हम वीडियो बनाएंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, जिन भी व्यक्तियों ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, ये मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि वो ना मेरा कोई ग्रुप है, ना मैं कोई बाय सेल की चीज़ें बताता हूँ, ना उनको कोई मेरे से उम्मीद है कि भैया मैं उनका हाथ पकड़ के उन्हें बहुत दूर तक के रास्ता दिखाऊं कि भैया ये खरीद लो वो बेच लो। उसके बावजूद भी कई सौ लोगों ने मुझे ज्वाइन कर रखा है। ये एक ऐसी प्रेरणा है कि जहां 29, 59, 89 जो भी चीज़ें हैं वो किसी इस भावना से नहीं है कि उससे हमें शेयर बाजार की वो चीज़ पता लग जाएगी जिससे हम खरीदने बेचने की स्थितियों के साथ आगे अमीर हो जाएंगे। तो ये एक वो सच्चाई है। जिन लोगों ने ज्वाइन किया है मैं उनका बहुत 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 शुभकामनाएं उन्हें भेजता हूं कि तो उन्होंने एक, एक ऐसे लक्ष्य के ऊपर अपना ज्वाइन किया है जहां हम अलग ढंग से इन जो भी चीज़ें होती हैं उसको कहीं और यूज करते हैं, जहां बहुत कुछ अच्छी संभावना बन जाती है, है ना, अच्छे काम के लिए। तो मैं फिर कह रहा हूँ बहुत बहुत उनका धन्यवाद जो दोबारे से भी रिज्वाइन करते हैं और नए लोग भी जुड़ते जा रहे हैं। कभी देखा ऐसे किसी व्यक्ति के साथ जुड़ते हुए किसी को, ना तो उसका टेलीग्राम ग्रुप है, ना कुछ है, ना ऐसा वैसा कुछ भी नहीं, सिर्फ यूट्यूब में वीडियो बन रही है और एक सच्चाई के ऊपर चीज़ें चल रही है।
फिर भी कुछ चीज़ मैं आपको बता दूं, इस सच्चाई के ऊपर चलने के बावजूद भी पिछले हफ्ते से मुझे काफ़ी कठिनाइयों से भी गुजरना पड़ रहा है, है ना। तो किसी मेरे एक बड़े मित्र ने, काफ़ी लोगों ने कहा, वैसे एक मित्र ने मुझे कल दिलासा दिया और कहा कि सर जो चीज़ हमारे पास है हमें उसकी चिंता करनी चाहिए, जो चीज़ हमारे बस की नहीं है उस चीज़ की हमें चिंता नहीं, उसका भगवान देखेगा। तो अभी मैं comment का जवाब भी नहीं दे पा रहा हूँ, लाइक कर रहा हूँ, तो वो यही वजह है कि कुछ चीज़ें जो हमारे साथ घटित हुई है उसका निवारण भगवान जल्दी से जल्दी करें, और जो भी चीज़ हम झेल रहे हैं बिना कुछ किए हुए, काफ़ी लोगों के तो प्रीमियम ग्रुप चल रहे हैं, काफ़ी लोगों खरीदने बेचने की चीज़ें बताते हैं, उनकी स्थितियों की चीज़ें वो कैसे बताते हैं हमें पता नहीं, पर हमारी स्थितियां जो इतनी साफ सुथरी है उसके बावजूद भी कुछ ऐसे व्यक्तियों की नज़र हमारे ऊपर है कि सच्चाई बताई क्यों जा रही है यहाँ पर, है ना। तो उस स्थितियों से भी हम बाहर निकलेंगे। तो जिन्होंने भी व्यक्तियों ने ज्वाइन किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करेंगे क्वार्टर टू के रिजल्ट आने वाले हैं, किन किन कंपनियों के क्वार्टर टू के रिजल्ट आ रहे हैं, जैसे रिलायंस हो गया, यस बैंक का कल बता दिया था, मिष्टान फूड, इसके बारे में बातचीत करेंगे। suzlon Energy के ऊपर जो चार्ट की एनालाइज करते हैं उन्होंने क्या विशेषताएं हमें बताई है उसके ऊपर बात करेंगे। टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड की क्या आगे की मंशा है, क्या उसके सीईओ एमडी ने हमें कुछ चीज़ें बताई हैं, उस पर बातचीत आज हम करेंगे। और कौन सी कंपनी की सब्सिडरी कंपनी आईपीओ लाने की तैयारी में है उसके बारे में भी आज हम बातचीत करेंगे। इन बातचीत करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जिस तरीके से आपने देखा होगा पहले शहरों में भी जागरूक अभियान चलाए जाते थे, चाहे वो बीमारी के लिए हो या फिर किसी फ्रॉड से बचने के लिए हो। आजकल आपके मोबाइल में भी मैसेज आता रहता है कोई आपके साथ फ्रॉड कर रहा है तो इसकी यहाँ पर रिपोर्ट करें, या फिर कोई आपसे सरकारी आदमी पैसा मांग रहा है तो उसकी यहाँ पर रिपोर्ट करें। या फिर आपने बहुत पहले देखा होगा गांव में अलग-अलग से चीज़ें चलाई जाती थी नाटक के द्वारा, जहां लोगों को जागरूक किया जाता था जीवन व्यतीत को सुनहरा करने के लिए और बीमारियों से बचने के लिए, यानी अधिकतर ये चीज़ें अभी गांव में भी चलती हैं और इसके लिए सरकार काफ़ी गंभीर है और कहीं ना कहीं हर एक समस्या से बचने के लिए वो प्रयास करती है। अब शहरों हो चाहे गाँव हो, सब जगह आपको जागरूक करने के लिए सरकार है। फिर भी कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो फ्रॉड की चीज़ों को नहीं पहचान पाते, वो नहीं जान पाते कि कोई भी व्यक्ति आपका पोर्टफोलियो मैनेज करे या कोई भी व्यक्ति आपको खरीदने बेचने की चीज़ों के साथ आपसे कुछ कमीशन ले, वो ऐसा बिल्कुल भी संभव बाजार के अंदर हमें नहीं देखना चाहिए कि हम इस तरीके से किसी के साथ जुड़ें कि जो हम उसको ऐसा मान लें कि भैया वो कॉल पुट में या ऑप्शन को, है ना, फ्यूचर ऑप्शन में जो भी आपको चीज़ें बताया जा रहा है अपना लो, देख लो, तो हमें उससे दूर रहना। ऐसा कुछ भी आपके साथ या मेरे साथ नहीं होगा कि कोई हमें इन चीज़ों के साथ अमीर करेगा। तो सबसे पहला सबक तो ये ले लो, जब जागरूक अभियान सरकार वैसी ज़िंदगी में चला रहा है, यहाँ पर SEBI चला रहा है, बड़े बड़े एनालाइज करने वाले चला रहे हैं, तो फिर हम किसके ग्रुप में जुड़कर उन चीज़ों के साथ, उसके ट्रेड के साथ बहुत आगे की देखने की संभावना बना रहे हैं। सबसे पहले ये हमें सुधार करना पड़ेगा। और इस जागरूक अभियान के तहत मैं आपको जब से वीडियो बना रहा हूँ ना सर, तब से यही बता रहा हूँ, हमें सिर्फ कंपनी जो वर्क कर रही है उसकी रणनीतियों को समझना है, उसके फंडामेंटल को समझना है और जो भी रूल है उसके अनुसार हमें वर्क करना है ना। तो ये टारगेट हो गया, जुड़ना हो गया, वो हो गया, ये हो गया, इनसे थोड़ा बचिए और काम की स्थितियों को समझिए जिससे हम आगे के प्रति अपनी ईमानदारी को बढ़ा सकते हैं। तो आज का हमारी वीडियो का माध्यम था जागरूक होना है और जो लोग जागरूक कर रहे हैं उनके साथ जुड़ना है और इस तरीके से अपने द्वारा ही एनालाइज करनी है। और हम बैठे हैं इन्वेस्टर यहाँ दूर तक के लिए और हमारी जर्नी कोई बड़ी नहीं है, पिछले दो तीन साल की हमारी जर्नी है जिसके अंदर हमने वो चीज़ नहीं की जिस चीज़ से लोग बहुत जल्दी अमीर बनने के सपने देखते हैं, है ना। ये चीज़ें मैंने आपको हर वक्त हर समय समझाई है, ये समझकर चलना। देखो सर, HDFC bank क्या कर रहा है? HDFC bank अपनी सब्सिडरी कंपनी का आईपीओ लाने की सोच रहा है, जो है HDB फाइनेंशियल सर्विसेज का आईपीओ लाने की जो चीजें HDFC bank कर रहा है उसको बोर्ड की मंजूरी मिलने से आईपीओ लाने का रास्ता साफ हो गया है। जो करीब ये आईपीओ आएगा 12,500 करोड़ रुपए का आएगा और इस साल के अंत तक ये चीजें हो सकती हैं। तो एक हमें एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी के साथ साथ एक और बड़ी कंपनी का HDFC bank की सब्सिडरी कंपनी का आईपीओ आता हुआ, उसकी न्यूज आती हुई हमें मिल गई है। और यहाँ से हमें देखना है कि यहाँ पर कंपनियां काफ़ी लिस्ट हो रही है, चाहे वो जैसे अभी आपने बजाज हाउसिंग देखा या फिर हुंडई देखा या फिर ओला देखा, पेटीएम देखा, एलआईसी देखा और अन्य कंपनियों के आपने आईपीओ देखे, तो एक बड़ी कंपनी का सब्सिडरी का आईपीओ आप फिर देखेंगे और उससे उम्मीद लगाइए कि यहाँ पर अगर संयमवान काम किया जाए तो कंपनियां बहुत हैं। कंपनी को काम समझने की रणनीतियों के साथ आए तो वो वजूद हमारे साथ होने चाहिए। तो एक ये न्यूज भी आपको समझकर चलनी ही पड़ेगी, मैं आपको बता दूं। देखो सर, रिलायंस पावर का जो रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर टू का, वो आ रहा है 26 अक्टूबर को। और अभी रिलायंस पावर के साथ आपको कुछ चीज़ें घटित होती हुई देखने को मिली, जहां SEBI ने इनके ऊपर जो जुर्माना लगाया था उसके ऊपर सेट ने 50% जुर्माना भरने की चीज़ें बताई, वहाँ से भी चीज़ें आपको समझनी है। दूसरा, भूटान की तरफ ये नवकरणीय ऊर्जा के साथ जो अपना एक प्रोजेक्ट ग्रीन एनर्जी में भूटान में चलाने की रणनीतियों के साथ है आर पावर, वो चीज़ें आपको समझनी है। और तीसरा आपको समझना है कि कंपनी अपनी सेल्स जो है अब क्वार्टर टू में जो 26 अक्टूबर को आ रहा है वहां पर हमें वो किस तरीके से प्रदर्शित हमारे सामने करती है। तो सारा मनसा कंपनी की सेल्स पर टिका होता है, कंपनी के फंडामेंटल पर टिका होता है, क्योंकि कंपनी ने पहले अपने कर्जों को उतारने की चीज़ों के साथ बताया, नई रणनीतियां भूटान के साथ बताई, फिर भी जो इनकी एक कंपनी थी जिसके ऊपर जुर्माना SEBI ने इनके ऊपर लगाया था, तो वो भी रणनीतियाँ समझनी चाहिए। कुछ निगेटिव भी इनके पास अभी पड़ा है, तो उस रणनीतियों को हमें समझकर आगे बढ़ना है। तो 26 अक्टूबर को आ रहा है कंपनी का रिजल्ट, और उससे पहले कंपनी ने काफ़ी अच्छे आपको तेजी के संभावना भी दिखाई, पर कुछ दिनों से कंपनी का शेयर आपको गिरावट की ओर देखने को मिला। तो 26 अक्टूबर को आ रहा है रिलायंस पावर का रिजल्ट, और 26 अक्टूबर को और एक बड़ा रिजल्ट आ रहा है जो आ रहा है यस बैंक का, जो मैंने आपको कल ही बता दिया था। अब तीसरा जो आ रहा है 25 अक्टूबर को आ रहा है सबसे चहेता शेयर जो है मिष्टान फूड। आपको पता है ना, मिष्टान फूड के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बीच में बना चुका हूं और सारी रणनीति आपको उसके द्वारा बता चुका हूं। चाहे ये अपने अनाज से आधारित जो इनका एक एथेनॉल का प्लांट खुलने की तैयारी में है, वो है वित्त वर्ष 2026 की क्वार्टर टू में, यानी कि अगले साल क्वार्टर दूसरी तिमाही में ये अपना अनाज आधारित प्लांट खोलेंगे, जहां से इसकी रणनीतियां अलग ढंग से हमें देखने को मिल सकती है। तो वो अभी एक साल की उसके अंदर चीजें हैं। दूसरा आपको एक चीज समझनी है, 22 अप्रैल को अगर मैं इसका शेयर देखूं तो था कंपनी का मिष्टान अट्ठारह रुपये अट्ठानवे पैसे करीब का था, और 22 अप्रैल से वैसे तो गिर पहले से रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊं पिछले 6 महीने से लगातार कंटिन्यू ये डाउन की तरफ ही है, चाहे थोड़ा सा उजाला दिखाता हूं पर ये डाउन की तरफ ही है। और अब तक ये उस प्राइस से 6 महीने के अंदर उतार चढ़ाव करके अब भी ये शेयर कंटिन्यू आपको डाउन की तरफ ही चल रहा है और अभी भी ये गिरावट की तरफ ही हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी का काम तो मैंने आपको पहले ही समझा था, गेहूं और चावल के प्रसंस्करण और उसके पैकेजिंग के अंदर वर्क करता है, काले नमक के अंदर भी कंपनी वर्क करती है, अलग अलग प्रकार के इसके जो नमक आते हैं उसके अंदर भी इसने अपनी चीज़ों को स्टार्ट किया है। तो कंपनी की रणनीति अगर हम देखें तो फूड के हिसाब से जो ये वर्क करती है उसमें है बेस्ट।
तो मिष्टान फूड का रिजल्ट आ रहा है सर 25 अक्टूबर को, तो हमें इसकी भी फंडामेंटल और शेयर सेल्स की हमें थोड़ी सी देखनी लेनी चाहिए। देखो सर, एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि मैंने अभी आपको हाल ही में बताया था, जैसे कि कोयले पर अधिकतर देश जो है उसे बंद करने की स्थितियों के साथ है, थर्मल पावर से जैसे चीज़ें बनती हैं, और एक स्वच्छ ऊर्जा की तरफ देश बढ़ने की सोच रहा है। वहाँ पर भारत की कई कंपनियां जो नवकरणीय ऊर्जा पर वर्क करती हैं वो वर्क कर रही हैं, और जो कंपनियां अलग ईंधन जो होता है, जीवाश्म ईंधन जो होता है जिससे नुकसान होता है पर्यावरण को, वो कंपनियां भी हमें कहीं ना कहीं अपने ग्रीन आईपीओ लाते हुए देखने को मिल रही है, ताकि वो एक स्वच्छ ऊर्जा की तरफ बढ़ सके, है ना। तो फिर इसके पीछे हमारा टाटा ग्रुप जो है फिर वो कैसे पीछे रह सकता है, ये आप समझना कि टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड के एमडी और सीईओ हैं जो विनायक जी, उन्होंने कहा है कि टाटा प्रोजेक्ट जो है ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ, ग्रीन अमोनिया की तरफ और पंप स्टोरेज के, के विकास के लिए, बढ़ोतरी के लिए अपनी रणनीतियों को फ्यूचर की तरफ ढाल रहा है। यानी कहीं ना कहीं टाटा प्रोजेक्ट भी, यानी कि टाटा ग्रुप भी हमें देखने को मिल रहा है हरित ऊर्जा की तरफ, यानी कि स्वच्छ ऊर्जा की तरफ अपने कदमों को बढ़ाता हुआ। यहां से अनुमान क्या लगते हैं सर, ऐसी ऐसी न्यूज से अनुमान क्या लगते हैं? अभी मैंने आपको एल एन टी के बारे में बताया था, उसने जो इलेक्ट्रोलाइजर की जो चीज़ें बताई है, हाइड्रोजन की चीज़ें जो बताई है, उसके अनुसार हमें यहाँ देखना चाहिए कि स्वच्छ ऊर्जा यहाँ पर हमें मिलने की तैयारी में है। दूसरा, अगर टाटा ये चीज़ हमें बताएगा कि उसकी जो मंशा है आगे जाकर ग्रीन अमोनिया पे है, हरित हाइड्रोजन पर है और पंप स्टोरेज पर है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कोयले से थोड़ा सा दूर हो रहे हो, समझ रहे हो। तो यहाँ पर एक नया चीज आने वाली है जो स्वच्छ ऊर्जा है और कई कंपनियां इसके ऊपर वर्क भी कर चुकी है। तो हमें इन चीजों से कुछ दिशा ये मिलती है कि हम आगे जाकर अपने फ्यूचर के शेयरों के प्रति कैसे ईमानदार हैं, कि जो आज हम कोई भी शेयर लें उसकी चीजें आज की दिशा जो दूसरी कंपनियां दिखा रही हैं वो हमारे लिए आगे की तरफ कैसे हो सकती है। तो यहां से सीधा सीधा टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड हमें एक दिशा दे रहा है कि आने वाला समय हाइड्रोजन पे है, आने वाला समय जल विद्युत पर है, आने वाला समय ग्रीन अमोनिया में, आने वाला समय हरित ऊर्जा पर ही है, क्योंकि देश भी तो अपना लक्ष्य 2030 के रखकर चल रहा है ना, आपको पता था ग्रीन एनर्जी पर। तो ये एक बहुत वैल्यूएबल न्यूज है, पर इसके अंदर की चीज़ें टारगेट वालों को समझ में नहीं आएगी, है ना। तो ये अलग रणनीतियाँ होती हैं। देखो सर, इसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह जाने का रास्ता पहले बैलगाड़ी के द्वारा था, उस टाइम कोई मोटर गाड़ियाँ थी नहीं, तो इम्पोर्टेंट क्या चीज़ है, बैलगाड़ी।
एकदम से एक निर्माण हो गया कि भैया एक ऐसा इंजन बना दिया जो आपको इकट्ठे ही बैलगाड़ी में जहां 10-12 लोग आते थे, इकट्ठे एक ऐसी गाड़ी बन गई जिसके अंदर 50-60 लोग बैठ सकते हैं। तो क्या आगे भी अब बैलगाड़ी का ज़माना रहेगा या उस गाड़ी का ज़माना रहेगा जो फ्यूचर के साथ चल रही है और वर्तमान के साथ चल रही है? तो वो चीज़ें आपको पहचाननी पड़ती हैं ना कि आज की चीज़ें और कल की चीज़ों में क्या बदलाव होगा। शेयर बाजार बिल्कुल वैसी है, ये समझकर आप चलना। देखो सर, एक शेयर है MTAR टेक्नोलॉजी, शेयर काफ़ी बड़ा है और काफ़ी बड़ा हाईवे कंपनी ने मार रखा है। देखो सर, ये कंपनी जो है रक्षा के क्षेत्र में एरोस्पेस या फिर परमाणु और स्वच्छ ऊर्जा के जो उपकरण होते हैं उसको बनाने का और उसका विकास करने का, निर्माण करने का वर्क करती है। यानी कि आगे जाकर जिस तरीके से परमाणु ऊर्जा जो है आपको पता है कितनी इंपॉर्टेंट है, जो एनटीपीसी भी अपना एक प्लांट इस तरीके से खोल रहा है। दूसरा एरोस्पेस के बारे में आपको पता ही है, तीसरा आपको स्वच्छ ऊर्जा आपको पता ही है। उसके अगर ये उपकरण की चीज़ें कर रहा है, उसकी इंजीनियरिंग की चीज़ें कर रहा है, तो ये कंपनी अपने आप में वैल्यूबल हो जाती है। एक चीज़ और समझना कि इसके प्रमोटरों ने के तकनीकी और इंजीनियरिंग की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अपनी कंपनी को इस तरीके से शामिल किया था। यानी कि ये एक ऐसी चीज़ का टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग में इतना बढ़िया वर्क करती है कि सरकार को भी इस कंपनी की ज़रूरत है। और आगे ये रक्षा के क्षेत्र में हो, स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में हो, उसमें ये वर्क करती है, उसके उपकरणों के लिए भी वर्क करती है, उसकी इंजीनियरिंग के लिए भी वर्क करती है, टेक्नोलॉजी में वर्क करती है। तो कंपनी अलग ढंग से अपनी स्थितियों को हमें देखने को दे रही है। फिर भी अगर हम इसकी चीज़ों को अलग-अलग ढंग से देखें, फंडामेंटल के हिसाब से देखें, तो वहाँ हमें सेल्स भी देखनी चाहिए, वहाँ हमें प्रमोटर भी देखनी चाहिए, वहाँ हमें और रिजर्व भी देखना चाहिए और चीज़ें भी देखनी चाहिए जिससे हमें लगे कि हाँ भैया काम तो कंपनी का बेस्ट है कि इस तरीके की और ज़्यादा कंपनी काम नहीं करती है ना। और बहुत सारी कंपनी, कुछ ही कंपनियाँ इस तरीके के काम करती हैं जो ये कंपनी वर्क करती है, तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं। दूसरा, अगर इसका मार्केट कैप देखें तो पाँच हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ का मार्केट कैप है। हाई अगर हम कंपनी का देखें तो सत्ताईस सौ चौरासी रुपए का है और लो कंपनी का अगर हम देखें तो सोलह सौ रुपए करीब का है। और वाकई कंपनी का शेयर जो है इतने ऊंचे छलांग मारने के बाद अपने लो पर ही चल रहा है, जो अभी सोलह सौ अस्सी इक्यासी रुपए का ये करीब का शेयर है, है ना। देखो सर, ऐसा कभी नहीं होता कि जो कंपनी बहुत अच्छी आपको लग रही है या मुझे लग रही है वो हमेशा जिस प्राइस पर है वो उससे ऊपर जाती रहेगी। ये कहीं आज लिख लो कि आज कोई कंपनी मुझे तीन सौ रुपये मैंने शेयर ले लिया और उसने मुझे चार सौ रुपये के भी टारगेट दिखा दिए, तो ज़रूरी नहीं कि वो चार सौ से पाँच सौ आएगी।
वो 400 से फिर 300 आ सकती है। मैंने विजय केडिया साहब का एक इंटरव्यू देखा था, वो कह रहे थे यार मेरा शेयर बढ़ नहीं रहा था, मैंने उनका इंटरव्यू देखा, और जब उनका शेयर ऊपर गया वो खुश हो गए, फिर बार बार नीचे आता गया। तो उनकी ये वर्डिंग थी कि शेयर प्राइस एक जगह नहीं टिकता, हमें ये समझना है। पर अगर उनकी वर्डिंग ये थी तो अगर उन्होंने इतना होल्ड कर लिया तो फिर क्यों किया होगा? क्या शेयर प्राइस के उतार चढ़ाव से, या फिर उनको वो रणनीति पता है कि कंपनी वर्क क्या करती है, कंपनी का वजूद क्या है, है ना। ऐसे कोई भी बड़ा इन्वेस्टर जो नाम से इन्वेस्टर बड़ा है वो अपना पैसा कहीं ऐसी जगह नहीं फंसाएगा जो वैल्यूबल ही नहीं है कंपनी। चीजों को समझ, इसलिए शेयर प्राइस ने तो आपको इसमें चौंका दिया, पर काम आपको इसका खुद ब खुद समझकर चलना पड़ेगा। दूसरा, अगर इसकी हम सेल्स देखें जून 2023 की, तो कंपनी ने एक सौ बावन करोड़ रुपए करीब की सेल्स कर दी, तो 19 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया था। जून 2024 में कंपनी ने अपनी सेल्स को घटा दिया और कंपनी की सेल्स हो गई करीब 128 करोड़ रुपए करीब की सेल्स हो गई और 4 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट हो गया करीब का, जो पहले 19 करोड़ रुपए करीब का था। और जो सेल्स पहले एक सौ बावन करोड़ रुपए करीब की थी, अब कंपनी की सेल्स 128 करोड़ रुपए की हो गई है करीब की। यहां से क्या देखने को मिल रहा है? काम एरोस्पेस, स्वच्छ ऊर्जा, उसके उपकरण बनाना, सरकार की तकनीकी और इंजीनियरिंग की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए शामिल होना, तो वो रणनीतियाँ देखें तो वजूद अच्छा है। सेल्स की अगर हम देखें तो सेल्स घट रही है। मेन मकसद क्या है कि सेल्स कंपनी अपनी ऑर्डर के द्वारा भी और बना सकती है, पर कंटिन्यू अगर सेल्स घटती जाए फिर वहां पर चीजें टेंशन वाली हो जाती है। इसलिए सारी सोच समझकर चीजों को आपको करना चाहिए। मैं सिर्फ यहाँ एनालाइज कर रहा हूं भैया, मैं खरीदने बेचने की चीजें आपको नहीं बता रहा हूं। रिजर्व अगर हम कंपनी का देखें तो करीब 646 करोड़ का रिजर्व है, 190 करोड़ का कंपनी के ऊपर उधार है। प्रमोटर अगर हम कंपनी में देखें तो 36.42% है। एफ आई कंपनी के अंदर अगर हम देखें 7.81% है जो बढ़ रहे हैं। डी आई कंपनी के अंदर करीब 17.28% है जो इंक्रीज हो रहे हैं, और पब्लिक कंपनी के अंदर हो रही है कम जो करीब अड़तीस पॉइंट उनचास परसेंट है। फिर भी कंपनी के अंदर पब्लिक बहुत है। तो भैया ये छोटी सी वीडियो इसके ऊपर इसलिए बनाई है, इसके अलावा मैं इसको आपको आगे कुछ चीज़ नहीं समझा सकता क्योंकि इसकी और न्यूज़ मुझे देखने को इसके अंदर नहीं मिली है। पर काम अगर इसका हम देखें तो वो वैल्यूबल है, यह समझकर आप चलना। देखो सर, मनी कंट्रोल की न्यूज़ के अनुसार सुजलॉन एनर्जी को समझेंगे, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे हैं भैया ये तो अब 16% अपने हाई से गिर चुका है, और जो इसकी एनालाइज करने वाले जो चार्ट की एनालाइज कर लेते हैं वो उनके मतभेद जो हैं आपस में अलग-अलग हो रहे हैं। कोई कंपनी को अच्छे संकेतों के साथ, तो कोई कंपनी को स्टॉप लॉस के साथ, और कोई कंपनी को निगेटिव चीज़ों के साथ भी देख रहा है। तो जितनी एनालाइज करने वाले व्यक्ति होंगे उनकी आपस में जो मतभेद होते हैं वो अपनी एनालाइज के थ्रू होते हैं। समझने वाली बात यह है, मैं आपसे एक चीज़ पूछूं कि आज अगर मुख्यमंत्री का जो भी वोटिंग हुई थी उसका गिनती हो रही है, उसका रिजल्ट आने वाला है, और कोई कोई अपनी अपनी चीज़ें बता रहा है कि भैया ये सीट आएंगी, वो सीट आएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मान लो आज 20 तारीख है, आज ही किसी का रिजल्ट आने वाला है, आज ही गिनती हो रही है, कल परसों से चीज़ें होती जा रही हैं, क्योंकि भैया कोई अपना एग्जिट पोल दे रहा, कोई अपनी सीटें बता रहा है, कोई न्यूज़ में ये आ रहा है, कोई सब ये एनालाइज करने वाले ही तो बता रहे हैं। अब क्या होगा, आज उसका रिजल्ट आ रहा है। अब यहां पर आपको समझना है कि आज के बाद, यानी कि आज डिक्लेयर हो जाएगा कौन जीतेगा, आज के बाद जो एनालाइज करने वाले व्यक्ति थे कि ये सरकार बन जाएगी, वो सरकार बन जाएगी, अगले 2 दिन तक के उसमें मंथन कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते हैं, उसके बाद तो सरकार बन गई। क्या मेरा मतलब है कहने का? मेरा मतलब है कि अगर मैं एनालाइज किसी चीज की कर रहा हूं तो वो आज के वजूद के साथ कर रहा हूं, पर मेरी एनालाइज आज की वजूद और फ्यूचर के वजूद के साथ होती है। कुछ लोगों ने टारगेट दिए तो वो आज की रणनीतियों के साथ दे रहे हैं। इसी तरीके से जो एनालाइज करने वाले मतभेद कर रहे हैं आपस में, तो वो इसलिए तो कर रहे हैं कि शेयर प्राइस उसका नीचे जाए या ऊपर जाए, है ना। तो ये चीज हमें समझनी चाहिए इसके लक्ष्य से। आपका लक्ष्य क्या है? आपका लक्ष्य 2030 का है, वो आप और मेरा भी नहीं है, वो सरकार का है, जहां पर ग्रीन एनर्जी के साथ हम 500 गीगावाट जोड़ने की चीजों के साथ हैं। और सुजलोन एनर्जी के पॉजिटिव संकेत क्या हैं? क्योंकि सुजलोन एनर्जी की राह जो कंपनी के अंदर से बताई गई थी कि वो इसके साथ साथ अलग-अलग चीजों के साथ भी अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए उतरेगा। दूसरा इसका पॉजिटिव संकेत यह है कि सरकारी खेमे में भी ये कंपनी ऑर्डर ले चुकी है। तीसरा इसके अंदर पॉजिटिव संकेत यह है कि इसके पास ऑर्डर बुक है और वो ऑर्डर बुक इसको बहुत वैल्यू पर पहुंचा सकती है, क्योंकि इतनी ऑर्डर बुक होना, उस पर काम होना सालों लग जाएंगे, तो वो रणनीतियां दूर की हो गई है। अभी चौथा अगस्त के अंदर आप समझे कि अभी शुरुआत में ही इसे एक जिंदल रिन्यूएबल पावर की तरफ से एक बड़ा ऑर्डर भी मिला था, उसके बाद भी कंपनी का शेयर गिरने की स्थितियों के साथ है। कोई इसके स्टॉप लॉस पैंसठ रुपए के दे रहा है, कोई कह रहा है छियासठ तक अगर ये टिका रहा तो ये चौरासी से छियासी रुपए भी जा सकता है, और अगर इसने पिचासी को पार कर दिया तो ये शेयर एक सौ नौ रुपए के भी टारगेट दिखा सकता है, है ना। इस तरीके के अंशुल जैन जी ने ये चीजें हमें बताई हैं।
और आनंद राठी जी ने भी अपनी अपनी चीज़ें बताई हैं, वो आप यहाँ पर पढ़ लेना। तो सब एनालाइज करने वाले आपस में अपनी अलग अलग रणनीतियों के साथ उतर रहे हैं। हाई तो कंपनी ने छियासी रुपए करीब का मार दिया था और कंपनी ने लो जो है कंपनी का तीस रुपए का है अपने साल भर का, यानी कि 52 वीक का इसका हाई हो गया 86 का और लो हो गया 30 रुपीज का। एक साल के अंदर कंपनी ने जबरदस्त रिटर्न दिया है, वो एक सौ उनतीस परसेंट करीब का इसने रिटर्न दिया है एक साल के अंदर suzlon Energy ने, है ना। तो रिटर्न देने में तो कंपनी माहिर ही है। और अगर अब हम चीज़ देखें इसकी सेल्स ही अगर हम देखें जून 2023 में तो एक हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ की सेल्स और 101 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया था। कंपनी ने साल दर साल अपनी सेल्स को बढ़ाया और 2022 करोड़ की सेल्स कर दी और करीब 302 करोड़ का यानी कि तीन गुना प्रॉफिट इसने अपना करके 2000 जून 24 में दिखाया। अब क्या आने वाला है, क्वार्टर टू आने वाला है, उसकी डेट अभी जब हमें पता नहीं लगी। तो साल दर साल कंपनी ने अपनी चीज़ों को सेल्स बढ़ाकर दिखाया है। तीसरा अगर हम देखें तो कंपनी के पास जो रिजर्व है वो एक हज़ार एक सौ निन्यानवे करोड़ का रिजर्व है, 150 करोड़ का कंपनी में उधार है। प्रमोटर कंपनी के अंदर सितंबर का अगर हम चीज़ें देखो बहुत कम, थोड़े से कम हुए हैं, जो करीब तेरह पॉइंट पच्चीस परसेंट है। तो कंपनी के अंदर ना प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो कम है। एफ आई कंपनी के अंदर इंक्रीज हुए हैं जो तेईस पॉइंट बहत्तर परसेंट है। डी आई कंपनी के अंदर से कम हुए हैं जो करीब नौ पॉइंट जीरो टू परसेंट है और पब्लिक कंपनी के अंदर से भी कम हुई है जो करीब चौवन पॉइंट जीरो दो परसेंट की है। हमें क्वार्टर टू का suzlon Energy का वेट करना है। जो भी एनालाइज करने वाले हैं चीज़ों की, उन्होंने अपने आपस के जो उनके मतभेद हैं उसके बारे में मैंने आज आपको बता दिया। दूसरा शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है जिसके अंदर प्रमोटर कम है, थोड़ा सा ये हमारे लिए चिंता का विषय हो सकता है। और अगर हम ये एक चीज़ देखें कि एक अच्छा खिलाड़ी इंडिया में भी है, बाहर भी वर्क करता है, तो फिर उसमें समय हमारा जाता रहता है, है ना। तो भैया किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह मेरे कोई सी भी वीडियो के अंदर बिल्कुल भी नहीं होती। मैं आपको इतनी सी एक बात बता दूं, अपनी स्थितियों को हम खुद ही सही कर सकते हैं, दूसरा हमें सिर्फ समझा सकता है। जागरूक अभियान जब गांव और शहरों कस्बों में चलते हैं तो शेयर बाजार के अंदर SEBI चलाता है, उन रणनीति को हम समझ नहीं पाते, क्योंकि काफ़ी लोग जब किसी के चुंगल में फंस जाते हैं फिर वो किसी की चीज़ों के साथ आते हैं, सर मेरे इतने पैसे फंस गए, उतने पैसे फंस गए। तो भैया ये तो पहले खुद की एनालाइज हमें करनी पड़ती है कि हमें खुद सीखना है, कोई हमें अपने द्वारा खरीदने बेचने की चीज़ें के साथ नहीं उतरना है। तो ये रणनीति आपको समझ कर चलनी पड़ेगी। तो भैया मिष्टान फूड का 25 अक्टूबर को रिजल्ट आ रहा है, आर पावर का 26 अक्टूबर को, यस बैंक का भी 26 अक्टूबर को रिजल्ट आ रहा है। HDFC bank की सब्सिडी कंपनी अपना आईपीओ लाने की तैयारी कर ही रहेगी क्योंकि उसको एक मंजूरी मिल गई जो 12,500 करोड़ का आईपीओ है। इस साल के अंत तक वो चीज़ें हो सकती है। एमटार एक अच्छी कंपनी है जो अच्छी चीज़ों के ऊपर वर्क करती है, जिसके लिए केंद्र सरकार को भी इसकी ज़रूरत है। और रक्षा और एरोस्पेस और स्वच्छ ऊर्जा की चीज़ों के साथ जो ये उपकरण और उसका विकास, उसका निर्माण करती है, बेस्ट संकेत इसके वर्क के साथ हैं। पर दूसरी तरफ अगर इसकी हम साल दर साल सेल्स देखें, साल दर साल प्रॉफिट देखें, वो घटते हुए हैं, तो आपको वो भी चीज़ें समझकर आगे बढ़नी पड़ेगी। तो सारी रणनीतियों को आपको समझना है और जिनको भी अपनी डेट ऑफ बर्थ की चीज़ें चाहिए उनके लिए मैंने एक deep search 6 में कल दो दिन से मैंने न्यूमरोलॉजी की चीज़ें स्टार्ट कर दी हैं। जल्दी ही उसके अंदर मैं सात नवंबर से वो चीज़ें स्टार्ट करने वाला हूं। जो भी व्यक्ति मेरे से जुड़ना चाहता है वो deep search 6 में आकर उस रणनीतियों को समझ सकता है, क्योंकि कल वो वीडियो डल चुकी है। किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है। आजकल मैं एक हफ्ते से आपको पता ही है किस मुसीबत से गुजर रहा हूं, उसके बावजूद भी अध्ययन कर रहा हूं, वीडियो बना रहा हूं और आपसे जुड़ा पड़ा हूं। इसलिए अगर मैं किसी भी चीज़ के लिए, comment के लिए मुझे टाइम ना मिला तो टेंशन मत लेना भाई, आपका भाई उन मुसीबतों से निकल रहा है जिस मुसीबतों से काफ़ी सच्चे लोग निकल चुके हैं। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।